Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आज आपके साथ डिस्कस करेंगे 8 सितंबर 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, इस लेक्चर को लास्ट तक सुनिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। आज का मोटिवेशन है, अगर मेहनत आदत बन जाए तो कामयाबी मुकद्दर बन जाती है। जी हाँ, अगर आप मेहनत करते हैं और उसको अपनी आदत बना लेते हैं तो आपको सफलता या कामयाबी जरूर मिलेगी और आप जिस काम में हाथ लगाएंगे वो आपकी तकदीर बन जाएगा, उसमें कामयाबी जरूर मिलेगी। फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनना है आपको। फर्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के किस पूर्व राष्ट्रपति ने एमी पुरस्कार जीता है? आंसर है इसका बराक ओबामा। किसने जीता है? बराक ओबामा ने जीता है। दोस्तों, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने Netflix documentary our great national parks में अपनी आवाज दी थी। इसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नैरेटर का एमी पुरस्कार दिया गया है। ओबामा से पहले पूर्व राष्ट्रपति ड्वाइट डी आइजनहावर को भी 1956 में एमी पुरस्कार दिया गया था। दोस्तों, ये एमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो एमी पुरस्कार जो है वो कला और मनोरंजन के क्षेत्र में दिया जाता है। कहाँ दिया जाता है? अमेरिका में। और अमेरिका का कला और मनोरंजन के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। यह पहली बार उन्नीस सौ उनचास में दिया गया था। बात आई है दोस्तों बराक ओबामा की, तो बराक ओबामा अमेरिका के लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे हैं। कब से कब तक दोस्तों? 2009 से लेकर और 2017 तक। कब से कब तक? 2009 से 2017 तक। ठीक है, दो कार्यकाल उन्होंने पूरे किए हैं। चार वर्ष का कार्यकाल होता है अमेरिका में राष्ट्रपति का। वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? जो बाइडेन है। अगला प्रश्न है, किस भारतीय ने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 लेने से इंकार कर दिया है? नाम है उनका के के शैलजा। क्या नाम है दोस्तों? के के शैलजा। तो इन्होंने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 लेने से मना कर दिया है। दोस्तों, के के शैलजा जो है वो केरल की पूर्व स्वास्थ्य मंत्री हैं और उन्होंने ही रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 को लेने से मना कर दिया है। क्यों मना किया है? क्योंकि के के शैलजा जो है वो एक पॉलिटिशियन है और उनकी पार्टी का नाम है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी। तो दोस्तों, इस पार्टी का मानना यह है कि जो रेमन मैग्सेसे थे, जिनके नाम पर यह रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है, वो एंटी कम्युनिस्ट थे, इसलिए उन्हें यह पुरस्कार नहीं लेना चाहिए। जिसके बाद के के शैलजा ने यह पुरस्कार नहीं लिया है। ठीक है, दोस्तों, शैलजा को इस पुरस्कार के लिए क्यों चुना गया था? क्योंकि 2016 से लेकर 2021 तक केरल के हेल्थ मिनिस्टर के रूप में उन्होंने जो अच्छे काम किए थे, उनके अच्छे कामों को देखते हुए ही उन्हें ये इस पुरस्कार के लिए चुना गया था। दोस्तों, केरल में निपाह वायरस आया था जो कि चमगादड़ों से फैलता था, तो उसको बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल किया था के के शैलजा ने। तो उनके इन्हीं कामों को देखते हुए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 के लिए उन्हें चुना गया था। बात आई है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की, तो इससे जुड़ी हुई सभी बातें डिस्कस करते हैं। रेमन मैग्सेसे अवार्ड को एशिया का नोबेल भी कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में पूछा गया है। यह पुरस्कार फिलीपींस के भूतपूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की याद में दिया जाता है। किसकी याद में? रेमन मैग्सेसे की याद में दिया जाता है। पुरस्कार एशिया के व्यक्तियों, संस्थाओं को उनके अपने क्षेत्र में विशेष रूप से उल्लेखनीय कार्य करने के लिए प्रदान किया जाता है। दोस्तों, रेमन मैग्सेसे की बात करें जो कि पूर्व राष्ट्रपति हैं फिलीपींस के, तो साल उन्नीस सौ सत्तावन में एयर क्रैश में उनकी मौत हो गई थी। तो इसके बाद रॉकफेलर ब्रदर्स फंड के ट्रस्टियों और फिलीपींस की सरकार ने मिलकर रेमन मैग्सेसे अवार्ड की स्थापना की थी। तो दोस्तों याद रखिएगा, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की जो स्थापना है वो कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी और इसी वर्ष रेमन मैग्सेसे की मृत्यु भी हुई थी। फिर उसके बाद उन्नीस सौ अंठावन में पहली बार रेमन मैग्सेसे पुरस्कार देने की घोषणा की गई। यह पुरस्कार हर वर्ष 31 अगस्त को दिया जाता है। रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2022 किसने जीता है दोस्तों? चार लोगों ने जीता है। कौन कौन से हैं वो चार लोग, ध्यान से सुनिएगा। सोठियारा छिम, ये कंबोडिया के हैं। तसा तदासी हटोडी, ये जापान की हैं, इन्हें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 दिया गया है। वर्नाडेट जे मैड्रिड, ये फिलीपींस के ही हैं। गैरी वैन चेविग, इन्हें भी दिया गया है, ये इंडोनेशिया के हैं। तो दोस्तों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 कितने लोगों को दिया गया है? चार लोगों को दिया गया है। तो ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, 2019 में आपको याद रखना है जो रवीश कुमार हैं उन्हें भी यह पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, रवीश कुमार को आप देखते होंगे किसमें, एनडीटीवी में। ठीक है, पत्रकार हैं एनडीटीवी के, तो उन्हें 2019 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जा चुका है। इसके अलावा कई पॉलिटिशियन हैं, जैसे अरविंद केजरीवाल की बात करें तो उन्हें भी यह पुरस्कार दिया जा चुका है। पहला रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले भारतीय कौन है? विनोबा भावे। अगला प्रश्न है, कनाडा में भारत के अगले उच्चायुक्त यानी हाई कमिश्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर होगा इसका संजय कुमार वर्मा। तो दोस्तों संजय कुमार वर्मा जो हैं वो कनाडा में अगले हाई कमिश्नर नियुक्त किए गए हैं भारत के। 1988 बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं कौन? संजय कुमार वर्मा। और वर्तमान में जापान जापान में भारत के राजदूत के रूप में काम कर रहे थे, लेकिन अब वो कनाडा के हाई कमिश्नर नियुक्त किए हैं। दोस्तों, जो उच्चायुक्त यानी हाई कमिश्नर और राजदूत होता है उनमें थोड़ा सा अंतर होता है, ध्यान से सुनिएगा। बाकी काम तो उनके एक जैसे ही होते हैं। जहां जहां अंग्रेजों का शासन रहा है, अगर वो एक अगर वो देश एक दूसरे देश में राजदूत को नियुक्त करते हैं तो उसे हाई कमिश्नर बोला जाता है। जैसे भारत और पाकिस्तान, ये दोनों देश ऐसे हैं जहां पर अंग्रेजों का शासन रहा है, तो भारत जब अपने राजदूत को पाकिस्तान में भेजेगा तो उसे हाई कमिश्नर बोला जाएगा, और जब पाकिस्तान भारत में अपना राजदूत भेजेगा तो उसे भी हाई कमिश्नर बोला जाएगा। लेकिन जापान की अगर हम बात करें तो जापान कभी भी अंग्रेजों के अधीन नहीं रहा, तो वहां पर जो राजदूत नियुक्त किया जाएगा उसे राजदूत ही बोला जाएगा, एम्बेसडर ही बोला जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक अंतर है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, सुब्रतो कप किस खेल से रिलेटेड है जिसका आयोजन 6 सितंबर से शुरू हुआ है? तो इसका आंसर है फुटबॉल। तो सुब्रतो कप किस खेल से रिलेटेड है? फुटबॉल से रिलेटेड है, और इसकी शुरुआत 6 सितंबर से हुई है दिल्ली में। कहां पर हुई है दोस्तों? दिल्ली में हुई है। सुब्रतो कप जो है वो हर साल स्कूल फुटबॉल टूर्नामेंट है जिसका उद्घाटन 1960 में पहले भारतीय वायुसेना प्रमुख एयर मार्शल सुब्रतो बनर्जी द्वारा किया गया था। यानी यह एक वार्षिक स्कूल फुटबॉल टूर्नामेंट है। तो इस साल कहां पर हो रहा है? दिल्ली में हो रहा है। दोस्तों यहां पर फुटबॉल की बात आई है तो फुटबॉल से जुड़े हुए कुछ कप भी डिस्कस कर लेते हैं, जैसे रोवर्स कप। कौन सा कप दोस्तों? रोवर्स कप जो है ये भी फुटबॉल से रिलेटेड है। इसके अलावा संतोष ट्रॉफी, आपने बहुत नाम सुना होगा संतोष ट्रॉफी का, ये भी फुटबॉल से ही रिलेटेड है। इसके अलावा डूरंड कप, कौन सा कप दोस्तों? डूरंड कप, तो ये भी फुटबॉल से रिलेटेड है, तो ये ये भी आप नोट कर लीजिएगा। देखिए अब एक्स्ट्रा नॉलेज में आज हम राज्यों के मुख्यमंत्री डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम अन्य राज्यों के डिस्कस कर चुके हैं, जो भी बचे हैं आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, त्रिपुरा के कौन है? माणिक साहा हैं। उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ हैं। उत्तराखंड के कौन है? पुष्कर सिंह धामी हैं। पश्चिम बंगाल के कौन है? ममता बनर्जी हैं। दिल्ली के कौन है? अरविंद केजरीवाल हैं। पुदुचेरी के कौन है? एन रंगास्वामी। तो ये सभी आप मुख्यमंत्री नोट कर लीजिएगा। जम्मू कश्मीर में भी मुख्यमंत्री मिलेंगे जब चुनाव हो जाएंगे वहां पर। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी, जो उन्नीस से सड़सठ तक उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही हैं। वर्तमान में सबसे युवा मुख्यमंत्री अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू, और उनकी आयु 2022 में 42 साल की है। तो सबसे यूथ चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू, अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने 5 सितंबर 2022 को पुधुमाई पेन यानी आधुनिक महिला योजना शुरू की है? तो ये कहां पर शुरू की गई है? तो आंसर होगा इसका तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु में पुधुमाई पेन यानी आधुनिक महिला योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत क्या किया जाएगा? सरकारी स्कूलों में कक्षा 6 से 12 तक पढ़ने वाली सभी छात्राओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रति माह एक हजार रुपए दिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट योजना है, इसको आप नोट करिएगा। इस योजना का लक्ष्य हर साल छह लाख लड़कियों को लाभ प्रदान करना है और उन इसके कार्यान्वयन के लिए बजट में छह सौ अंठानवे करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। देखिए दोस्तों, तमिलनाडु की बात आई है तो तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन है। दोस्तों अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ मिलेगा आपको हमारे ऐप पर। ऐप को डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर उसका लिंक दिया गया है, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। या फिर आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, वहां पर Studykar सर्च करिए, आपको ऐप मिल जाएगा। वहां जाने के बाद दोस्तों, यानी एप्लीकेशन पर जाने के बाद जैसे ही आप स्टडी मटेरियल पर जाएंगे तो आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, बिरजू शाह कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो बिरजू शाह भारत के मुक्केबाज थे दोस्तों, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो एशियाई और राष्ट्रमंडल दोनों खेलों में पदक जीतने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज हैं बिरजू शाह, उनका निधन हो गया है। दोस्तों इनका नाम जरूर याद रखिए रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे में राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ और एशियन गेम्स में दोनों में कांस्य पदक जीता हुआ है। देखिए हाल ही में कुछ प्रमुख निधन हुए हैं, जैसे साइरस मिस्त्री का बिजनेसमैन थे, उनका निधन हुआ है। अभिजीत बनर्जी का भी निधन हुआ है, वो भारत के अर्थशास्त्री थे। और मिखाइल गोर्बाचोव, उनका भी निधन हुआ है, वो सोवियत संघ के राष्ट्रपति थे। तो ये कुछ नाम आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, जैव गांव यानी बायो विलेज स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो बायो विलेज यानी जैव गांव स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है त्रिपुरा। दोस्तों बायो विलेज का अर्थ क्या होता है? ऐसा गांव जहां पर जो खेतीबाड़ी की जाती है वहां किसी भी प्रकार की रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं किया जाता है, ज्यादातर चीजें नेचुरल होती हैं, प्लास्टिक का कम से कम यूज करना तो और कार्बन डाइऑक्साइड है उसका कम से कम उत्पादन करना, इस प्रकार के जो गांव विकसित किए गए हैं उसे बायो विलेज कहते हैं। तो देश का पहला बायो विलेज जो है वो त्रिपुरा में ही बनाया गया है। ठीक है, त्रिपुरा सरकार ने दस पारा गांव को, गांव का नाम नोट कर लीजिएगा, कौन सा गांव है? दस पारा गांव, तो इसको सफलतापूर्वक बायो विलेज में कन्वर्ट किया है और ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य त्रिपुरा बन गया है। दोस्तों जो त्रिपुरा की गवर्नमेंट है उसका लक्ष्य है सौ बायो विलेज स्थापित करना। त्रिपुरा की बात आई है, राजधानी अगरतला है, नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है। दोस्तों राज्यपाल कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य हैं, मुख्यमंत्री हैं माणिक साहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ को सितंबर 2022 में कौन से नए जिले मिले हैं? तो दोस्तों अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ को तीन नए जिले मिले हैं। कौन कौन से जिले हैं? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, ये एक जिला है। दूसरा है सारंगढ़ बिलाईगढ़, ये दूसरा जिला है। और तीसरा जिला है खैरागढ़ छुई खदान और खंडई, ये तीसरा जिला है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से छत्तीसगढ़ को तीन जिले मिले हैं और छत्तीसगढ़ में अब जिलों की संख्या 31 हो गई है। मुख्यमंत्री कौन है? भूपेश बघेल। तो भूपेश बघेल के द्वारा इन तीनों जिलों का अभी हाल ही में उद्घाटन किया गया है। तो जो मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी है ये उनतीसवां राज्य बना है, सारंगढ़ बिलाईगढ़ तीसवां राज्य बना है और खैरागढ़ छुई खदान गंडई जो है वो इकतीसवां राज्य बना है। ठीक है, तो इनका उद्घाटन किया है किसने? भूपेश बघेल ने। अगला प्रश्न है, टीवी शंकर नारायण कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो दोस्तों टीवी शंकर नारायण जो थे वो एक गायक थे, उनका हाल ही में निधन हो गया है। तो प्रसिद्ध कर्नाटक गायक और पद्म भूषण प्राप्त करने वाले टीवी शंकर नारायण का हाल ही में 77 साल की आयु में निधन हो गया है। उन्होंने 2003 में संगीत अकादमी का संगीत कला निधि पुरस्कार जीता हुआ है। पद्म भूषण आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि यह किस क्रम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, यानी इसका क्रम बताना है आपको। ठीक है, भारत में जो नागरिक सम्मान दिए जाते हैं उनमें कौन सा क्रम है इसका। अगला क्वेश्चन है, मंगोलिया की आधिकारिक यात्रा करने वाले पहले भारतीय रक्षा मंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों अभी वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। तो राजनाथ सिंह ने पहली ऑफिशियली यात्रा की है मंगोलिया की और ऐसा करने वाले वो पहले रक्षा मंत्री बन गए हैं। पांच से सात सितंबर तक मंगोलिया की यात्रा पर थे। ठीक है, और यह यात्रा किसी भारतीय रक्षा मंत्री की मंगोलिया की पहली यात्रा है। मंगोलिया की बात आई है तो राष्ट्रपति हैं उखनागिन खुरेलसुख। राजधानी क्या है? उलन बाटर है। मुद्रा क्या है? टैग्रोगा। ठीक है, टोग्रोग जो है यहाँ की मुद्रा है। ठीक है, तो दोस्तों एशिया महाद्वीप का देश है मंगोलिया, तो वहां की यात्रा की है किसने? राजनाथ सिंह ने। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों आज का एक प्रश्न है जो कि आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन है, पुदुचेरी के मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, इंतजार रहेगा इसका। दोस्तों अगर आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ मिल जाएगा आपको हमारे एप्लीकेशन पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो वहां से डाउनलोड कर लें। और कुछ पीडीएफ हैं जैसे मंथली current affairs की वर्तमान में कौन सी नियुक्तियां हुई हैं और साइंस के एक हज़ार से अधिक प्रश्नों की पीडीएफ, ये सभी मिल जाएंगे। तो आप एक बार विजिट जरूर करिएगा ऐप पर। पसंद आया हो लेक्चर तो आप इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी दोस्तों को सभी social media प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।